तो वेलकम डियर Students, मैं Ajaz फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस तरह के वीडियोस को आगे भी लगातार देखने के लिए बेल आइकन को दबा करके एल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न है, बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति कैसे हुई? देखिए उत्पत्ति का मतलब होता है उत्पन्न होना, पैदा होना, निर्माण होना, बनना, इसी को उत्पत्ति बोलते हैं। तो हमें यह बताना है कि ये जो बुर्जुआ वर्ग है इसकी उत्पत्ति कैसे हुआ, ये पैदा कैसे हुआ, ये समाज में बना कैसे बुर्जुआ वर्ग, ये बताना है। तो देखिए ये जो बुर्जुआ वर्ग है, ये बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति औद्योगिकरण के बाद हुआ था। यानी जब औद्योगिकरण हुआ था विश्व में, इसके बाद जो है बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति हुई थी। अब वो कैसे कैसे हुई थी उसको समझिए। देखिए यहां उत्तर में देखिए, औद्योगिकरण के फल स्वरूप, फल स्वरूप मतलब होता है परिणाम स्वरूप, रिजल्ट के रूप में, परिणाम के रूप में। यानी जब औद्योगिकरण हुआ तो इसके परिणाम के रूप में समाज तीन वर्गों में विभाजित हो गया, तीन वर्गों में बट गया। ये तीन वर्ग क्या था देखिए, पहला पूंजीपति वर्ग, दूसरा बुर्जुआ वर्ग, इसी को बोलते हैं मध्यम वर्ग, और तीसरा है मजदूर वर्ग। यानी स्पष्ट यहां समझ में आ रहा है कि औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप, किसके परिणाम स्वरूप? औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप जो है समाज कितने वर्गों में बटा? समाज तीन वर्गों में बट चुका था। और पहला वर्ग था क्या? पूंजीपति वर्ग, उसके बाद बुर्जुआ वर्ग। यही बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति कैसे हुई थी? औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप हुआ था। और तीसरा जो वर्ग था वो था मजदूर वर्ग। अब आगे हम लोग समझेंगे कि औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप ये बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति कैसे हुई। समझो, औद्योगिकरण का मतलब होता है उद्योगों को लगाना। किसको लगाना? उद्योगों को लगाना। और उद्योग का मतलब होता है कल कारखाने, फैक्ट्री। औद्योगिकरण का मतलब होता फैक्ट्रियों को अधिक से अधिक लगाना ही क्या है? औद्योगिकरण। यानी औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि औद्योगिकरण के दौरान काफी फैक्ट्रियों को लगाया गया और इन जो इन फैक्ट्रियों को, उद्योगों को लगा रहे थे, स्थापित कर रहे थे, वह पूंजीपति वर्ग कहलाया। और इन उद्योग कल कारखानों में काम करने वाले लोग मजदूर वर्ग कहलाए। और ये पूंजीपति और मजदूर वर्ग के बीच जो शिक्षित लोग थे, जो शिक्षक थे, डॉक्टर थे, व्यापारी थे, वो बुर्जुआ वर्ग कहलाया। इसलिए इसको मध्यम वर्ग मतलब बीच का वर्ग बोलेंगे। ये पूंजीपति और मजदूर वर्ग के बीच का वर्ग है। आगे इसी बात को लिखा हुआ है कि उद्योगपति, उद्योग का मतलब होता है कल कारखाने, पति का मतलब होता है मालिक। तो उद्योगपति मतलब उद्योगों के मालिक, उद्योग में, उद्योगों में मतलब कल कारखानों में पूंजी लगाकर, पूंजी मतलब रुपये पैसे लगाकर पूंजीपति बन गया। पूंजी का मतलब रुपया पैसा, पति का मतलब मालिक, यानी जिसके पास बहुत सारा रुपया उसको पूंजीपति बोलेंगे। यानी यानी उद्योगपति, उद्योग मतलब कल कारखाने में पूंजी लगा करके पूंजीपति बन गए, पैसा वाला बन गए। आगे है उद्योगों में काम करने वाले लोग मजदूर वर्ग कहलाया। और वो जो कल कारखाने उद्योग में जो काम कर रहे थे वो वर्ग मजदूर वर्ग कहलाया। आगे लिखा है कि पूंजीपति यानी जिसके पास बहुत सारा पूंजी हो तथा मजदूर जो उद्योग में काम कर रहे थे, पूंजीपति तथा मजदूर वर्ग के बीच का वर्ग बुर्जुआ वर्ग कहलाया। यानी बुर्जुआ वर्ग ना पूंजीपति था और ना ही मजदूर था। यूं कहें कि ना ये गरीब था ना ये खूब अमीर था, ये बीच का वर्ग था। आगे इस वर्ग के बारे में कहा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ इनका महत्वपूर्ण योगदान था। यानी भारत में जो राष्ट्रीय आंदोलन हो रहा था, इन आंदोलनों में बुर्जुआ वर्ग जो है काफ़ी बढ़ चढ़ के भाग लिए थे और अंग्रेजों के खिलाफ आवाज़ उठाया था। यानी अंग्रेजों के खिलाफ इन आंदोलन में इसका महत्वपूर्ण योगदान था, महत्वपूर्ण रोल था। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।